स्टूडेंट 6 छेप्र शैप्रश रो करते हैं political parties political parties एक असां सावड़ है आपको भी पता है हमारे elections में बहुत सारे political party है election contest करती है जीचती है सरकार बनाती है तो democracy में हम पढ़ेंगे कि political parties का क्या रूल है डेमोक्रेशिय में क्या होता है आपको पता है चुने हुए लोग सासन करते हैं और चुनाव का एक तरीका होता है कि जो लोग हैं वो वोट प्राप्ट करते हैं बट एक व्यक्ति इतने बड़े इलेक्शन का बार ने उठा सकता एक आदमी की कोई पॉल्सीज नहीं होती तो उन व्यक्तियों का एक समू बन जाता है जो समान विचारधारा के लोग होते हैं जो उनकी एडियोलोजी एक होती है उनकी विचारधारा एक होती है समान विचार रखने वाले लोग अपना एक और्गनाईजेशन बना लेते हैं और ये और्गनाईजेशन लोगों के सामने अपनी policies अपनी ideologies रखती हैं और लोग उसमें से select करते हैं कि हमें election में कौन सी party को चुनना है भारत तो आप देखते हो कि multi party system है भारत में multi party system है multi party का मतलब यहाँ एक दो party नहीं है ऐसे बहुत सारे देश हैं जहाँ एक party हैं जैसे चाइना मेक्सिको जैसे देश ऐसे भी बहुत सारे देश हैं जहाँ पर two party system है जैसे इंगलेंड और अमेरिका वहाँ तीसरी party हैं भी हैं बट वो इतनी एक जैस्ट नहीं करते हैं और भारत एक multi party system है इसका मतलब यहाँ बहुत सारी political party हैं आप comment में इनके नाम लिख सकते हों बीजेपी है, Congress है, तिरनमुल Congress है, अखाली दल है, इनेलो है, लोक ना, एक जनता party है मतलब भारत में तो यह लगा लो, आप 15-16 सो से भी ज़्यादा political party हैं और याद से नहीं, जो भारत से वतंतर हुआ तब भी यहाँ 45-46 राजनेतिक दल थे क्योंकि भारत की democracy यह allowed करती है, कि यहाँ भिन-भिन विचारदारां वाले लोग हैं, तो भिन-भिन political party हैं भी है को चुनते हैं, तो political party हैं इसलिए अस्तित्माई, सबसे पहले जो अमेरिका है, आपको पता, वहाँ election होने शुरू हुए था, अमेरिका में, सबसे पहले सविधान बनाया गया था, स्तरा सुस्तास से में, वहाँ के जो leader 13 अस्त्रपती, वांसी गटन, वो कभी नहीं चाते थे कि अमेरिका में political party हैं हो, इवन हमारे pressure group के रूप में काम करें, बट Congress ने गांदी जी की विज़ारदार को नहीं माना, वांसी गटन ये चाते थे कि वहाँ कोई political party हैं ना हो, क्योंकि वो political party हों के अमेरिकीन जो political system था, democratic system वो बच नहीं पाया, और वांसी गटन के काल में ही political party हों का उध्यवहाँ हो गया, अब political party हैं कि मैंने जरूरत बता दी क्यों, क्योंकि वो election लोगों की 24 का एक साधन बनते हैं, लोगों को चुनना होता है, तो एक political party के रूप में जो organized लोग होते हैं, वो उनको चुलते हैं, उनके विचारधारा होती है, अब हम political party के बारे में पढ़ेंगे कि इनके features क्या हैं, यहां से 6 number का question हमेशा आता है, इसमें political party के features पुछे जाते हैं, य अब मैं बढ़ाऊंगे तो मैं आपको बता दूँगे, उसके बाद उनकी कमिया और उनकमियों को दूर कैसे किया जा सकता, में लिए इंडिया के contest में, इंडिया के context में आप बताऊगे कि political party ओं में क्या क्या बुराईया हैं, और इन बुराईयों से भी आप वाकिफ हो, आ जैसे सराब ज़्यदा प्रियोग होती है, एक दूसरे के party ओं में बदनाम करती रहती हैं, एक दूसरे पर allegation लगाती हैं, सरकार के काम में बादा डालती हैं, या जो है, अपने favor में करने के लिए by hand, hook and crook, money power का प्रियोग किया जाता है, polarization होता है, वोटों का, या उसमें ताकत का प्रियोग किया जाता है, प्रादियों की बढूतरी होती है political party ओं से, ये सारी चीज़े हम पढ़ेंगे, तो सबसे पहले पढ़ते हैं, political party are ideally one of the most visible institutions in democracy, democracy जलकती ही आपकी political party ओं से, मतलब आप कलपना भी नहीं कर सकते कि अगर political party या ना हो तो हम कैसे लोगों को फोर्मोस्ट ऐसी बात नहीं है कि political party या नहीं होंगी तो मतलब पूरी democracy कोलैप्स हो जाएगी, बहुत सारे ऐसे आदरस तरीके हैं, बट वो आदरस तरीके जो वर्तमान की political system हो, उसमें fit नहीं हो रहे हैं, कहने को तो ये भी कह सकते हैं, हम political party यां को निकाल दो, नीचे जो है, वो जिला सतर पर लोग चुने, जो गाओं के लोग चुने हुए थे, जिला सतर वाले राजे सतर पर चुन लें इस तरह से, मिल्कुल हो सकता है, बहुत सारे लोगों ने ये चीज़ें हमें बताई भी हैं, फोर, more ordinary citizen, आम लोगों के लिए, democracy is equal in two political party, democracy का बतलब होता है, political party है, if you travel to remote part of our country and speak to less educated citizen, you could come across people who may not know anything about our constitution or about the nature of our government, but chance are that they would know something about our political party, political partyों के बारे में हर कोई जानता मिलेगा, मालो, जैसे मैं तो आपको बढ़ा रहे हैं, और आपको कीटाबों के माइदेम से पता चलता हैं, बट ऐसे बहुत सारे लोग हैं, जो कभी school वगेरा में नहीं जाते, कभी books नहीं पढ़ते, लेकिन आप से ज़्यादा उनको political partyों की knowledge है, इसका मतलब यह हैं, कि हबारे देश में जो एक democracy के अंग के रूप में political party हैं, वो एक जगह बना चुकी हैं आम समाज में, आप इसने कहा ना, कि अगर आप दूर remote area में चले जाओं, उनको कानून का constitution का सरकार के political system का नहीं पता उसको कैसा है, बट उन्हें political partyों का जरूर पता होगा, क्योंकि पहली बात तो हमारे देश में दल बहुत हैं, हर महले, हर गाओं में एक दल मिल जाता है, उसके workers मिल जाते हैं, काम करने वाले मिल जाते हैं, कारिय करता मिल जाते हैं, और इस वज़े से, but most people tend to be very critical or political parties, और बहुत सारे लोगों की यह political partyों को क्या करते हैं, अलोचना भी करते हैं, कि political party आईसी हैं, बैसी हैं, they tend to blame party for all that wrong with our democracy and political life, और आपको यह भी स्कोल्ट करते मिलेंगे, आपको गालियां देते मिलेंगे, कि जितना भी हमारी हो रही है चीज़े, वो political partyों की वेज़े से हो रही हैं, बहुत सारे movies भी इस तरह से बनी हैं, कि political party आपकी इस तरह से एक दूसरे को replace करने के लिए, साजी से रस्ती हैं, सडियन तरस्ती हैं, parties had become identified with social and political division, और कई बार political party हमारे ऐहां ऐसी भी दिखाए देंगी, जो समाजिक और धार्मिक रूप से लोगों को बाढ़ती हैं, मतलब ऐसी political party हैं, जो यह समझती हैं, कि हम सिर्फ इस ग्रूप के लोगों के लिए हैं, जैसे बहुत जन्म समाजबवादी party है, वो अपने आपको backward पिछडों का दल मानती है, तरुनमूल कॉंग्रेस है, वो बंगाल की इसी तरह मराठ, जो यह मराठों की party है, बाला साथ ठाकरे की party है, वो अपने आपको महराष्ट्रियन धर्थी पुत्र के नाम से बुलाती है, तो यह कई बार क्या करती है, कि एक समू या section से related होती है, बट ऐसी बात नहीं कि सारी party हैं, हमारे देश में Congress है, BJP है, या बहुत सारी ओर political party हैं, जो नेशनल लेवल के party हैं, जो हर section, हर शेत्र के लोगों को साथ लेकर चलती है, therefore it is natural to ask, do we need political party at all, तो यह natural पुछा जाता है कि, कि हमें political party होई जरूर था, about hundred year ago, there were few country of the world that had any political party, कुछ समय पहले, कुछ hundred साल पहले, 200-300 साल पहले ऐसा था कि, कुछ ही देशों में political party थी, बहिए उस समय डेमोक्रेशी भी नहीं थी, जैसे जैसे डेमोक्रेशी का विकास हुआ, राजे खतम हुआ है, या उपनिवेस्वाद खतम हुआ, क्रमिनिस्ट खतम हुआ है, political party यों ने जगह बना ली, जहां जहां डेमोक्रेशी का परशार हुआ, political party यों पैदा हो गई, now there are few that do not have political party, और कुछ ही ऐसे देश है अब, जहां political party यों नहीं हो, मुठी बर, क्यों? क्योंकि मुठी बर देश ऐसे हैं, जहां पर डेमोक्रेशी के अलावा, कोई दूसरी तरह का सासन है, तो यह आप से पूछता है, कि omni-present का मतलब होता है, ऐसी चीज जो सारे विशों में फैली हो, तो कि जो डेमोक्रेशी है, वो सारे संसार में क्यों फैली होई है? Let us first answer, what political party are and what they do? सबसे बहले हम यह देखते हैं, कि political party हैं होती क्या है और वो काम क्या करती है? बहुत सारी चीज़ों के बारे में आप इनका जानते ही हो, बट इसका एक meaning है, वो आप meaning याद कर लो. Meaning, a political party is a group of people. ये एक group of people है, who come together to contest election, जो election लड़ने के लिए इकठे होते हैं. लोग, जिनकी विचारधारा, जिनकी ideology, जिनके hit, जिनके interest, interest और hit के बाद हम अलग करेंगे, जिनकी विचारधारा एक है, जो policies पर, किसी एक policies पर वो सहमत हो जाते हैं, election लड़ने के लिए कठे आते हैं, power जो government बनाते हैं, तो वो ही कठे बनाते हैं, और उनकी एक साजी policies and programs होती हैं, जिनके हम political party कहते हैं, programs for the society with a view to promote the collective would, since there can be different view on what is good for all, और वो policies and programs, वो समाज के किसी एक वरग के लिए नहीं होते, क्योंकि जैसे ही government बनती है, government किसी एक वरग और समू के नहीं रहती, government बन जाती है सब की, चाहे किसी ने vote दिये हुए हैं या ना दिये हूँ, जब government काम करती है, तो ऐसा काम करती है, जो सब के लिए भले हित कारी हो, तो political parties का भी ये काम है, कि वो एक policy और प्रोग्रेम उनकी एक होती है, organized लोगों का एक समू होता है, बट जैसे ही वो शरकार में आते हैं, तो वो सब के लिए काम करते हैं, ये बहुत सारी तस्मेरें आप देख रहे हूँगा, ये political parties के चिने हैं, ठीक है, जैसे Congress का Palm है, या हाथ के अधेली है, बीजेपी का कमल है, बहुत सारी हैं, आप त्यार कर ले न, अपने एक जैसे भी आप कॉपी बनाओ, तो उसमें आप कलर से शिंबल बना सकते हो, political party हों के इनी पर तो चुनाव लडती हैं फिर, election commission has officially banned wall writing by party during election time, most political party argues that was the cheapest way for their campaigning, these election time used to create amazing get if we own the walls, here are some example of Tamil Nadu, ये क्या है भई, हमारा आपको पता है, election commission करवाता है, तो समय समय पर वो guideline कर देता है, जैसे कई बार क्या होता है, जो ये इस तरह के poster हैं, ये सारजनिक स्थानों पर, court की दिवारों पर, स्कूल की दिवारों पर बना दिये जाते हैं, बट आप सुपर, जो election commissioner, उन्हें बैन कर दिये, कि आप इस तरह से दिवारों पर नहीं बना होगें, तो election के, पार्टियां ये कहती हैं, ये तो हमारा सबसे चीपश्ट तरीका है, लोगों को रिजहाने का, तो ये तमिलनाडू की कुछ दिवारों पर ये चीजें दीख रही है, ठीक है, उसके बाद, वरब have all our leaders coin at a time like this, ये मतलब stage पर जैसे आप campaign देखते हो ना, आपने 9th में पढ़ाओगा, प्लिटिकल पार्टियां की इस तरह से campaign करते हैं, रेलिया करती हैं, तो इस तरह से रेलिय का एक poster दिखाया गया है, तो हम प्लिटिकल पार्टियां क्या क्या करती हैं, उसके लिए देखते हैं, उसमें क्या-क्या चीजें होती हैं, पार्टी ट्राइट टू प्रशूड पीपल वाई देयर पॉल्सीज आर बैटर देन अदर अब पार्टीयां लोगों को रिजाती हैं कि उनकी पॉल्सीज दूसरों से बैटर की स्थरह से हैं और उन पॉल्सियों के लिए वो दावा करती हैं कि यह चीज मैंने अपने गोशना पतर में लिखी दी और जैसे ही मैं सरकार में आऊंगा कोई भी प्लिटिकल पार्टी यह करती है कि हम जैसे ही सरकार में आएंगे तो हम यह सारी चीज़ें करेंगे थस पार्टी reflect fundamental political division in a society parties are about a part of society and this involve partnership देखो कुछ political party यह ऐसे होती हैं जो लोगों को भिन भिन हितों के लोगों का नितरताव करती हैं तो इसे partnership कहते हैं क्या होता है पार्टी किस बेस पर होती है कि वो पार्टी का उदेश्य क्या है उसकी प्रोग्रेम्स क्या है और ये किस-किस के हीतों का प्रतिनीदीदों करती है तो इसमें तीन तरह के लोग होते हैं एक होते हैं लीडर्स जैसे उपर टोप पे बैठे हुए लोग होते हैं जैसे इंद्रा सोरी कॉंग्रेस पार्टी में आभी राहुल गांदी जी हैं सोनिया गांदी जी हैं जो में डिसीजन लेते हैं लीडर्स होते हैं जैसे हरियाना मे हुडा साब हैं वहां के राजस्थान में सचीन पाइलेट या असोग गहलो होते हैं इस तरह के लीडर्स और जूसरे होते हैं एक्टिव वर्कर्स आपने पता है इनके पिछे खड़े होके नारे लगाने वाले और सफीद कपड़े पहने वाले जगह जगह गाओं में प्रटी में है ठीक है कि हम कहते हैं ना आपने सुना होगा कि हम तो BJP वाले हैं हम मिनलो के आदमी हैं हम Schools के कारिये का वो फोलोवर्स हैं मानने वाले हैं तो यह फोलोवर्स होते ம reactive ond नी दिचल कि आथे खरआ ग्रूप की सब्सक्राइ्जाज यह ही फिच्चरर आचे सकता है उसके बाद है तो प्लिटिकल पार्टी मेंने बता दिये गृप ऑप पीपल वहार और ऑर्गनाइज़ इस एक साउनोम एक है, and in the election, they contest the election, after defeat, they sit in opposition, criticize the government, and raise questions against the policies of the government, but if they won the election, they make the government, implement their policies, programs, and win the confidence of the people, and do good for the people, there are two jobs, one in opposition, one in government, after they become the policies, programs, but if they defeat, then they sit in opposition, and opposition's main job, you know, they criticize the government, and some party, they do sports, okay, so first of all, we see the function, the first function is political party contest election, election happens after five years, which we conduct election by our country, so election doesn't fight, but election party is fighting, which people fight, they become a leader or leader, they become a seat, they become a political party, , yes, you can, you can't join any political party, but you, you contest election, why political party? पार्टी से के मैदम से ही आप इलेक्शन लड़ोंगे, हमारे डेमोक्रेशी में यह है, बट जितनी इमेज रजिम, जितनी एक वैल्यू, प्लिटिकल पार्टी के मेंबर के होती है, वो निरतलिये की नहीं आम तोर पर देखा जाता हमारे देश में, अमंग दा कैंडिडेट पुट आप बाई प्लिटिकल पार्टी, पार्टी स्लेक्ट देर कैंडिडेट इन डिफरेंट वे, आपको पता है, जब जैसे इलेक्शन अनौन्स होते हैं, तो टिक्टों की मारा मारी के लिए जो है, वर्कर्स जो है, अपने बड़े-बड़े ल पार्टी चूज इट्श गैडिडेट, यूसा जैसे देश में क्या होता है, मेंबर या स्पोर्टर होते हैं, जो बौट डालने होते हैं, इस पार्टी के स्पोर्टर ही चुनते हैं, जैसे अमेरिका में आप जाओगे न जब रास्टरपति के इलेक्शन होते हैं, या नरतफाद में. नाव मोर और मोर कंट्री आर फोलोइंग इस मैथ़ड़ आप वह सारे जो देश हैं उसको अपना रहे हैं इस मैथ़ड़ को. क्या हमारे देश में ऐसा होता है? देखो हमारे देश में भी एफेक्ट माना जाता है कि इसके स्पोर्टर कितने पीछे हैं लेकिन हमारे देश का एक दुर्बाइगा है आज भी हमारे देश में जो कैंडिडेट का चुनाब वही से दार पर होता है कि किस जाती के लोग उस छेतर में जाता हैं किस दरम के लोग ज़ादा हैं किस बाचा बोलने वाले हैं कितना धनी ब्यक्ति है इस तरह से election का खर्चा उठा सकता या नहीं उठा सकता अच्छे बुरे का कोई भी नहीं है हमारे देश में In other country like India top party leader choose candidate for the contest is election हमारे यहां तो जो लिस्ट उपर से बनकर आती है न वही जो है चुनाव लड़ते हैं वो पर जयाता है कि किस को party ticket दे रहे हैं यह तो अच्छा है जनता से पहले पूछ लिया जाए कि आप किस पार्ट किस candidate को चुनना जाते हैं उसके बाद second है policy and programs बनाना अरे किसी की पहचान policies program से तो होगा कि आने वाले समय में आप जनता को दे क्या रहे हो मतलब उद्योग लगाओगे, dams बनाओगे, किर्शी के भाव दोगे, sports को उचा उठाओगे, military को मजबूत उठाओगे और यह policies program होते हैं जिसे वो घोशना manifesto में लिखते हैं और उसको पढ़कर लोग बड़े अट्रेक्ट होते हैं Parties put forward different policies and program and the voter choose from them अपने policies program लोगों के सामने रखते हैं और voter उसमें से जो भी अच्छे आकरसक लगती हैं जैसे एक बार चुटाला पार्टी ने कहा था कि हम लड़कियों को कोलेज में जाने वाड़ा को स्कुटी देंगे तो बड़े अट्रेक्टिव अब यह चीज़े स्कीम वसे से लालज कहा जाता है Each of us may have different opinion and views on what policies are suitable for society अब जो different opinion or views के लोग हैं अब वो देखते हैं कि यह society के लिए कितना अच्छा है But no programs can handle such a large variety of views In a democracy, large number of similar opinion have to be grouped together to provide a direction in which policies can be formulated by the government This is what the party do A party reduce vast multitudes of the opponent into देखो, कई बार क्या होता है कि society को किसी एक views या opinion पर लेके आना, बहुत मुस्किल होता है लेकिन ऐसी चीज़ें जिस पर सभी सहमत हो कुछ न कुछ तो होंगी न तो political party यह करती हैं, कोसिस है कि कुछ ऐसे programs, policies बनाई जाए जो, जिस पर सभी सहमत हो ठीक है, partition क्या मतलब है a people who is strongly committed to party partition का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो अपनी party के विचारों से सहमत हो कटरूप से, कहते हैं न कि पका कांवर्शी है पका BJP है, जो अपनी party के विचारों से ideology से बिलकुल committed हो strongly committed हो group or function patricianship is marked by the tendency to make a side and inviability to make a balance beyond an issue और कई बार क्या होता है partition एक ऐसा चिनय होता है tendency होती है, जो excited होती है मतलब, Congress है तो वो चांवर्श कुछ भी गलत करे तब भी ना माने BJP का है तो कुछ भी BJP की चाहे गलती वो तब भी ना माने इस तरह के अव्यक्ति को partition बोलते है उसके बाद है तीसरा एक फ्यू बेसिक पोजिशन विच इस पोर्ट एक गॉर्नमेंट इज अक्सेप्टिड टू बेस इट्स पॉल्शी उन्दा टेकन बाई दा ruling party और क्या होता है मैंने बताया ना कि सारे program तो ऐसे नहीं होते जिस पर सारे group साहम में तो समाज के तो ऐसे में एक ऐसी चीज बनाई जाती है जिससे समाज का ही तो हो और ruling party जब बनती है तो मैंने बोला ना कि चाहे वोट दे और वोट दे सबकी party हो जाती है तो वो ऐसी पोल से इस अपनाती है उसके बाद third है third उसका function है party play a decisive role in making laws of the country विल्कुल सही है ये कि हमारे देश में party कानुन बनाने में बहुत महत्पुन स्थान रखती है कैसे रखती है देखूं हमारे देश में कानुन बनाने का काम किसके पास है पार्लेमेंट के पास है जो राज्य सूची के विशे उन पर राज्य की legislature assembly कानुन बनाती है और जो central government होती है उसका कानुन बनाने का काम जो है पार्लेमेंट करती है संसद करती है अब मुझे ये बताओ संसद में कौन लोग बैठे होते है संसद में दो house है लोकसभा और राज्य सबा लोकसभा और राज्य सबा में MPs बैठे है Member of Parliament और वो पर लेमेंट के members किसी ने किसी political party के होते है लोकसभा का election होता है लोकसभा election में MPs चुने जाते है और लोकसभा इलेक्शन में वो लोग जुने जाते हैं जो किसी ने किसी political party के होते हैं और सरकार किसकी बनती है जिसको लोकसभा में 50% plus 1 का बहुंबत हो अब ये लोग क्या करेंगे ये मंतरी बनेंगे मनिस्टर्स बनेंगे मनिस्टर बनके वो किसी ने किसी भाग को समालेंगे डिपार्टमेंट को समालेंगे उस डिपार्टमेंट को किसी ने किसी कानून की जरूरत होगी जैसे सडक और प्रिवेन मंतरी को नए कानून की जरूरत है अगर वो accident rate कम करना जाता है स्कूलों में education policy की जरूरत होगी अगर educationЙ से डंग से करनी है तो education minister को नए-ने कानून चाहिए तो इस तरह से health minister को भी ने कानून चाहिए ये कानून बनाने का काम कौन करेंगे ये कानून का काम बनाने का काम आपको संसुद कहती है नए MPs करेंगे बट MPs Minister भी है Minister Bill लेकर आएगा किसी जैसे कच्चे कानून को Bill कहते हम वो Bill लेकर आएगा वो Bill कैसे लेकर आएगा जैसे उसकी Political Party की विचार धरा वैसे लेकर आएगा और उस Political Party के जितने भी Member संसद में है वो उनको वोट देकर उस कानून को बनवा देंगे ठीका ना? तो इस तरह से हमारे देश में Government बनती है और वो कानून बनाती है तो इसका एक सबसे Best काम है देश के लिए कानून बनाना अच्छा मुझे ये बताओ कि क्या कानून सिर्फ सरकार के Ministers बनवा सकते हैं या Private Member भी मना सकते हैं प्राइवेट का मतलब वो जो वेक्ति सरकार में नहीं है बता MP है जैसे बहुत सारे लोग जैसे Congress Party है या दूसरी पार्टियों वो पोजीशन में बैठी हैं वो प्राइवेट वेक्ति हैं देखो Bill वो भी ला सकते हैं जैको अच्छे कानून होता उसको Bill बोलते हैं बट उनके Bill का पास होने की कोई guarantee नहीं होती क्योंकि उनके पास वो मत नहीं होता है इसलिए सारे Bill जो है वो सरकार लेकर आती है क्योंकि सरकार को काम करने हैं वो प्राइवेट वेक्ति काम ठोटे नहीं कर रहा है जो कानून लेजिसलेचर में पास होते हैं डिबेट होते हैं कई बार क्या होता है बट बहुत सारे मेंबर जिस पार्टी से वो बिलोग करते हैं अपने पार्टी के डिरेक्शन के मैध्यम से ही चलते हैं डिरेक्शन का मतलब मान लो एक एजुकेशन पॉलिशी का भी लाया अभी जो भी ला रहा है वो तैंथ का बोर्ड खतम कर गए सरकार उस पर एगरी है बट उनी सरकार का कोई मेंबर है वो कहता है कि नहीं जी मैं मैं दस्मी के बोर्ड को खतम करने के हित में नहीं क्या वेक्ति अपने सरकार के विरूद बोर्ड दे सकता है लेकिन बोर्ड तो वो दे भी सकता है मतलब बट पार्टियों के अपने अपने रूल होते हैं पार्टिस के अपने अपने कानून होते हैं कि विप जारी कर दी जाती है उनको विप का मतलग होता है एक ऐसा दल सचे तक बोलते हैं कि अगर आप अपने पार्टी के विरुद बोट दोगे तो कल आपके विरुद ये ये हो सकता आपको पार्टी से निकाला जा सकता है तो कई बार ना चाहते हुए भी जो पार्टी मेंबर होते हैं उसे अपने पार्टी का साथ देना होता है क्योंकि अगर कोई सरकार बिल आती है और वो बिल पास नहीं होता तो सरकार को रिजाइन भी देना पड़ सकता है पार्टी फोरॉम एंड रंदा गॉर्मेंट उसके बाद पार्टी का जो मेन कामा वो ये है कि पार्टी इलेक्शन लड़ती है इलेक्शन के बाद अगर उसे संसद में या लाजिस लेचर असेंबली में बहुमत मिलता है बहुमत का मतलब टोटल शीटों का 50% प्लस वन और उसके बाद वो क्या करती है वो सरकार बना लेती है सरकार बना के आपको बता है बिग बिग पॉल्शीज बनाती है डिसीजन लेती है और जो देश के एकजेक्टिव का कारिया पालिका का काम करती है वही से तो लीडर आते है ठीक है उसके बाद है जो पार्टी नहीं जीत्ती बट इलेक्शन लड़ती क्या उनकी वो कोई मेन नहीं रखती नहीं जो हमारे देश में political party यां election lose कर जाती हैं जीती नहीं है तो वो क्या बन जाती है role of opposition party opposition party का role धारन कर लेती है वो विपक्सी party जिसे बोलते हैं हमारे देश में विपक्सी leader को cabinet minister का दरजा दिया गया है दुरभाग्य की बात यह है कि हमारे देश में कोई इसी position में नहीं है आप political party बन सके sorry opposition party बन सके फिर भी congress को एक main दल माना गया है opposition party का तो आपको पता है वो congress या जूसरी opposition party है वो क्या करती है government जो नीतियां बनाती है उनकी अगर वो fail हो जाती है तो उनके लोचना करती है जन्मत को त्यार करती है लोगों को उनके विरूद बढ़काना में ही नहीं कोँगी उसके विरूद जन्मत बनाती है और आने वाले election के लिए अपनी त्यारी करते है आज के लिए इतना ही thank you thank you